देखिए Electromagnetic Induction में क्या बताया गया, देखिए ध्यान से। एक कॉइल ली गई, मैं कहानी बता रहा हूँ जो पुरानी वाली थी। एक कॉइल ली गई, ये कॉइल ली गई है भाई। फैराडे साहब का कहना था कि जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड होता है उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है, जहाँ करंट फ्लो होती है उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है। तो उनका कहना था कि जहाँ मैग्नेटिक फील्ड है वहाँ भी करंट होनी चाहिए, वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड होनी चाहिए। तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, ये कॉइल लिया और यहाँ पर एक लगा दिया गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर क्यों लगाया? वो कुछ नहीं बोलेगा भाई। गैल्वेनोमीटर उसे भौंकना कहते हैं, वो सांस ले रहा है। <laughs> गैल्वेनोमीटर क्यों लगाया कि गैल्वेनोमीटर बहुत माइन्यूट से माइन्यूट करंट को भी मेजर कर लेता है। तो इसके बाद इसके पास एक मैग्नेट लेकर के आए, नॉर्थ पोल माने लेकर के आए, मतलब स्पीड से लेकर के आए, एक मैग्नेट रख दिया इसके सामने मान लिया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन जब मैग्नेट को लेकर के आ रहे थे तो हो क्या रहा था कि जब मैग्नेट इसके पास आ रहा था तो इससे जो मैग्नेटिक लाइंस निकलती हैं वो चेंज होंगी नहीं होंगी? जैसे जैसे नज़दीक आएगा, भाई अगर इसको आप दूर रख दो तो लाइंस कम गुजरेंगी, पास कर दो तो लाइंस ज़्यादा गुजरेंगी। तो ये जो कॉइल थी वो उस पर उसके गैल्वेनोमीटर में एक डिफ्लेक्शन आ गया। इसका मतलब क्या हुआ, इस कॉइल में एक करंट फ्लो होना शुरू हो गई, ठीक है। तो उन्होंने देखा कि इस कॉइल में एक करंट फ्लो हो गई और ये कौन नज़दीक आ रहा है, नॉर्थ पोल। तो इसके सामने नॉर्थ पोल क्रिएट हो गया, मतलब नॉर्थ पोल नज़दीक आ रहा था, सामने वाली कॉइल उसको क्या करती है, उस चेंज को अपोज करती है। ये किसका नियम लग रहा है यहाँ पर, इनर्शिया का नियम, ठीक है। तो ये तो था आपका Electromagnetic Induction. अब उसका एक कंसेप्ट आ रहे हैं हम Self Induction को। जरा देखिए Self Induction क्या होता है, यहीं से हम बात स्टार्ट करते हैं। देखिए Self Induction हमने क्या किया, एक कॉइल ली, एक गाना वाना गा रहा है क्या, इसको बाहर निकाल दें यार। Self Induction, हमने एक कॉइल ली, देखिए ध्यान से, और कॉइल में करंट फ्लो होना शुरू, शुरू कर दी हमने, करंट फ्लो कराना शुरू किया हमने, ठीक है। हमने देखा ये, ये क्या है, कहीं ये कुछ ऐसे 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 कुछ बना है, ये क्या है, रियोस्टेट है ना। रियोस्टेट क्या करता है, किसी सर्किट में रेजिस्टेंस को घटाता बढ़ाता है। अच्छा, ये सर्किट में रेजिस्टेंस ज़्यादा कर रहा है कम कर रहा है, और ये अगर आप प्रैक्टिकली समझिए, करंट यहाँ से बैटरी से यहाँ आई और ये होते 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 यहाँ पहुँची, करंट यहाँ से आई यहाँ निकल गई, रेजिस्टेंस ज़्यादा किसमें है, दूसरे वाले में। तो जैसे ही हमने इसमें करंट को फ्लो कराया, ऐसे करंट फ्लो होने लगी।
एकदम से जब फ्लो कराया, मतलब यहाँ की लगी है, हमने एकदम से की ऑन किया और एक करंट फ्लो होना शुरू हो गई, ठीक है। जैसे ही करंट फ्लो हुई, हुआ क्या होगा? अरे करंट फ्लो ही होगी, और क्या हुआ होगा? हुआ ये होगा कि ये जो कॉइल है ना, इसमें करंट फ्लो हुई तो इस कॉइल के सेंटर पे एक मैग्नेटिक फील्ड बना होगा ना, नहीं बना होगा, और वो मैग्नेटिक लाइंस दूसरे कॉइल से गुजरी होंगी। उसी प्रकार से दूसरी कॉइल में भी बना होगा मैग्नेटिक फील्ड, वो भी आगे ऐसे गुजरी होंगी। तो जैसे ही करंट फ्लो हुई वैसे ही इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स क्या हो रहा है, बढ़ रहा है ना। तो ये कॉइल क्या करेगी, उस फ्लक्स के बढ़ने को अपोज करेगी। तो अपोज करने का तरीका क्या है, करंट के बढ़ने की वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है ना, तो करंट को घटाने का प्रयास करेगी ना, तो इसमें अपोजिट डायरेक्शन में एक करंट फ्लो करना शुरू कर देगी। इस करंट को हम क्या कहेंगे, इंड्यूस्ड करंट, इंड्यूस्ड आई, ठीक है, यहाँ पर आई लिख दीजिएगा, ठीक है, इंड्यूस्ड करंट लिखिएगा पूरा। अब जब ये करंट फ्लो हो रही है, मान लीजिए ये करंट फ्लो हो रही है, अब हमने क्या किया, करंट को कम कर दिया, करंट को कम कर दिया तो कॉइल क्या करेगी, उसको बढ़ाने की कोशिश करेगी, तो इसमें एक इंड्यूस्ड करंट उसके सपोर्ट में फ्लो होने लगेगी, ठीक है, इंड्यूस्ड आई, आप करंट लिखिएगा, ये मतलब बढ़ाने की कोशिश करेगी, सपोर्ट का मतलब वो नहीं है। अब भाई कॉइल क्या करती है, कोई भी चीज़ के चेंज को अपोज करती है ना, करंट को आप कम कर रहे हो ना तो बढ़ाने की कोशिश करेगी, और बढ़ा रहे हो तो घटाने की कोशिश करेगी। ये कॉइल खुद ऐसा कर रही है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, self Induction. मतलब किसी भी कॉइल में अगर करंट फ्लो हो रही है और फ्लो होती हुई करंट को बढ़ाते हो या घटाते हो तो उसमें अपने आप एक इंड्यूस करंट फ्लो होती है जो उस कॉइल में किए गए चेंजेस को अपोज करती है। इस इवेंट को, इस घटना को हम self Induction कहते हैं। स्वप्रेरण, अपने आप से प्रेरित होती है। समझ में आई बात? ये नेचर में ऐसा होता है। क्यों हुआ समझ में आ गया? क्योंकि करंट फ्लो ही मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ा तो ये इसको कम करने की कोशिश करेगी, यहाँ करंट कम किया तो फ्लक्स कम हुआ तो बढ़ाने की कोशिश करेगी, ठीक है। तो जरा इसकी डेफिनेशन लिखिएगा, ये मिला आपको, the phenomenon of electromagnetic induction, the phenomenon of electromagnetic induction, the phenomenon of electromagnetic induction in which the phenomenon of electromagnetic induction in which on changing the current in the coil, on changing the current in the coil, An opposing EMF is set up, an opposing EMF, इसको कहते हैं back EMF. An opposing EMF is set up in that coil, an opposing EMF is set up in that coil. This the phenomenon लिख दिया ना, is called self induction, is called self induction. Statement देख लो, पूरा सेंटेंस कंप्लीट हो रहा है। यानी self Induction इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का वो फिनोमिनन होता है जिसमें किसी भी कॉइल में करंट फ्लो होने पर या बढ़ाने पर उसमें एक अपोजिंग ईएमएफ सेटअप हो जाता है, इसको हम कहते हैं self induction. This induced EMF is called back EMF. इस ईएमएफ का नाम क्या होता है? बैक ईएमएफ कहलाता है, बैक ईएमएफ, क्योंकि करंट को बैक करता है, करंट बढ़ती हुई करंट को कम करने की कोशिश करता है। लॉजिक समझ में आया? अब जैसे हमने बताया कि मान लिया पंखा चल रहा है या पंखा नहीं चल रहा है, आपने उसको चलाया, करंट को ऑन किया, जैसे ऑन किया पंखे में करंट फ्लो हुई, पंखे में एक कॉइल है, कॉइल में करंट बढ़ी, तो कॉइल क्या करेगी, उसमें अपने आप एक करंट फ्लो होगी जो उस बढ़ती हुई करंट को अपोज करेगी। ठीक है, ये क्षणिक होती है थोड़ी देर के लिए, इसके बाद करंट लगातार फ्लो हो रही, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आपने स्विच ऑफ किया वैसे ही वो बैक हो जाएगी, कम सॉरी आपने खींच लिया ना तो बढ़ाने की कोशिश करेगी। जैसे बल्ब कभी अगर ध्यान दिया हो, लाइट जब जाती है तो एकदम से आपको लगता है ट्यूबलाइट तेज हुई, ऐसा लगता है। अगर आपने कभी ध्यान, ध्यान नहीं दिया ना, उसका रीजन सब क्या इन्वर्टर लगा हुआ है।
सर एक चीज जब लाइट जाती है उसके बाद में बल्ब थोड़ी देर तक ऐसा लगता है।
हाँ नहीं वो नहीं लो, वो तो, अरे वो तो फिलामेंट होता है, एक तो फिलामेंट होता है तो पहली बात हो, दूसरी बात आपकी आँख में, ठीक है, एक ऐसी होता है कि थोड़ी देर तक कोई इमेज बनी रहती है। अब चूंकि कलर टीवी में ऐसा नहीं होता, कभी अगर आपने देखा हो वो फेसबुक पे उसमें किसी को आता है एक फिगर दिया होता है, ब्लैक तीन स्पॉट दिए होते हैं, कहते हैं ध्यान से उन स्पॉट को देखो, फिर आप ऐसे कहीं देखो तो स्पॉट आपको दिखाई पड़ेंगे, वो इमेज आपकी आंख बनती है भाई। अगर जिसके यहाँ ब्लैक एंड वाइट टीवी हुआ करती थी और जब लाइट जाती थी तो जाती थी, जाने के बाद ढूंढा जाता था वो माचिस कहाँ है। हाँ ये हमने देखा नहीं, हाँ तो दिखता रहता होगा, होता है। तो ये होता है आँख में, इसको Hindi में कहते हैं दृष्टि निर्बंधता, इंग्लिश में बताएं क्या कहते हैं, विजन कुछ होता है, तो वो इमेज अपने आप बनी रहती है। ठीक है, वो कहते हैं हम तुमको आंखों में बसा लें, वो बसा ले नहीं होता है, वो, वो जो वो इमेज बन जाती है। ठीक है, नहीं मतलब ऐसा पिक्चरों में दिखाते हैं, घर में कोई नहीं कहता आंखों में बसा लें, वो पिक्चरों में दिखाते हैं। तो कभी टीवी एकदम से, अब देखो कलर में नहीं होगा, जो कलर में बहुत सारे कलर होते हैं ना, कलर में एक खास बात होगी, <clears throat> अगर आप किसी के यहाँ डब्बे वाली जो टीवी हो, अगर ध्यान से टीवी को देखिए और ऊपर देखिए तो टीवी का आपको फ्रेम दिखाई पड़ेगा, लेकिन तो थोड़ी देर के लिए, खैर मैं वहाँ नहीं जा रहा था। देखिए जब लाइट, जैसे बल्ब जल रहा है, बल्ब जला, लाइट गई, जैसे ही लाइट गई उसका फिलामेंट क्या करता है, लाइट को बढ़ाने की कोशिश करता है, ज़्यादा करने की कोशिश करता है, उसी दौरान वो फ्यूज हो जाता है। यानी 90% बल्ब फ्यूज कब होता है, जब हम उसको स्विच ऑफ करते हैं। जब उसको ऑफ करते हैं 90% तभी वो फ्यूज होता है। अब हम दोबारा सुबह ऑन करेंगे तो नहीं जलेगा, तो हम क्या कहेंगे, कल तो यार जल रहा है, कल जब तुम स्विच ऑफ कर रहे थे ना तभी वो फ्यूज हुआ था। क्यों? क्योंकि उसकी कॉइल में करंट फ्लो हो रही थी, ठीक है। और जब आपने ऑफ किया था ना तो वो कॉइल क्या कर रही थी, करंट को बढ़ाने की कोशिश कर रही थी। करंट को बढ़ाने की कोशिश की वजह से वोल्टेज उसका हाई हो गया था और वो फ्यूज हो गई थी। तो अब आप कभी ध्यान दीजिएगा, जब लाइट जाएगी, अब तो सबके यहाँ इन्वर्टर है इसलिए लाइट जाती नहीं है, लेकिन जब जाएगी लाइट, मालूम हो जाता लाइट चली गई, तो आपको लगेगा ट्यूबलाइट थोड़ा सा तेज हुई, ऐसा लगेगा, ठीक है। तो वो आपका Self Induction होता है। समझ में आ गया Self Induction क्या होता है? इस डायग्राम को बना लीजिएगा, ये ना बनाइएगा मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस, केवल ये इंड्यूस्ड करंट लिखिएगा। इस डायग्राम को बनाइए। देखिए <clears throat> Coefficient of self Induction को समझने के पहले समझ लीजिएगा कि हम कह क्या रहे हैं। डायग्राम तो बना चुके थे आप। देखिए ये Self Induction हुआ क्यों, ये इंडक्शन क्यों हुआ? हमने कहा जब हमने करंट फ्लो कराई तो जो कॉइल थी उसके अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हुआ, वो मैग्नेटिक लाइंस दूसरे कॉइल से पास हुई और दूसरी कॉइल ने उसको अपोज किया और अपोज की वजह से वहाँ पर Self Induction हुआ, ठीक है। तो यानी कि जितना ज़्यादा करंट फ्लो कराओगे उतना ही ज़्यादा इंडक्शन होगा। यानी आप कह सकते हैं कि टोटल जो फ्लक्स पास हो रहा है वो करंट पर डिपेंड कर रहा है, कह सकते हो? नहीं कह सकते हो। तो लिखिए, if number of turns in the coil is capital N, if number of turns in the coil is capital N and magnetic flux, magnetic flux linked, link होता है ना, linked with each coil is phi B, magnetic flux linked with each turn कहिए, कॉइल ने कहिए, with each turn is phi B and I is the current in the coil, and I is the linked with each turn, हर एक टर्न से मैग्नेटिक फ्लक्स कितना है, फाइव बी। भाई अगर पहले टर्न में करंट फ्लो हुई, सुनिए ध्यान से, उसने मैग्नेटिक फील्ड बनाया, तो दूसरे टर्न में भी तो फ्लो हुई है ना, उसने भी तो अपना फील्ड बनाया होगा, तो हर एक टर्न में कितना फ्लक्स है, phi B, and I is the current in the coil, then total flux कितना होगा आपका, एन फाइव बी। इसका एक नाम बताया था हमने, इस पूरे टर्म का एक नाम था, what was the name, एक नाम बताया गया था ना इसका, जब फैराडे का नियम बताया गया था तो इसका एक नाम बताया गया था, फ्लक्स लिंकेज, फ्लक्स ग्रंथियाँ कहा गया था। तो एन फाइव बी किस प्रोपोर्शनेट किसके होगी, करंट के। प्रैक्टिकली बात भी समझ में आ रही होगी कि जितना ज़्यादा करंट उतनी ज़्यादा फ्लक्स चेंज होगा। तो अगर जब हम N phi B is equal to कहेंगे, N phi B is equal to, तो एक कांस्टेंट आएगा एल इंटू आई, जहाँ पर एल की वैल्यू क्या है, एन फाइव बी अपान आई। इसी एल को हम कहते हैं coefficient of self induction, where L is a constant called coefficient of self induction. Note करिए, तो लिखेंगे L is a constant called coefficient of self induction. ये तो हो गया, होता क्या है। अब जरा इसकी डेफिनेशन देख लीजिए, सावधान। अगर यहाँ पर आई को आप मान लें वन एम्पियर, तो एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एन फाइव बी, यही आएगा ना। तो डेफिनेशन क्या बनेगी, तो आप कहेंगे कि coefficient of self induction किसी कॉइल की टोटल फ्लक्स लिंकेजेस के बराबर होती है जबकि इस कॉइल में यूनिट करंट फ्लो हो। यानी जब यूनिट करंट फ्लो होती है तो जितना फ्लक्स लिंकेज होता है वही उसका self Induction है, coefficient of self induction. समझ में बात नहीं आई? तो लिखिए डेफिनेशन, इसकी डेफिनेशन के लिए नोट करिए, if I is equal to one ampere then L is equal to N phi B. तो डेफिनेशन लिखिए दस, डेफिनेशन लिखिए दस, the coefficient of self induction, अपने आप ही बना सकते हैं ना इसकी definition. The coefficient of self induction, the coefficient of self induction of a coil, of a coil is equal to, is equal to the number of flux linkages, is equal to the number of flux linkages, flux linkages with the coil, with the coil when unit current flows in it, when unit current flows in it.
To the total flux
अरे कोई बात नहीं, फ्लक्स लिंकेज कह दो, लिख दिया ना flux, flux linkages with the coil, तो मतलब अपने जब आप विद the coil, कोई बात नहीं टोटल लिख दीजिए। अगर flux linkage with the coil कह रहे हो तो मतलब वो पूरी कॉइल के लिए हम बात कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। टोटल लिख दो तभी सही है, ना लिखो तभी सही है, ठीक है।
Flux linkages
विद the coil मतलब उस कॉइल से जितनी फ्लक्स लिंकेज हो रही हैं, जितनी लिंक हो रही हैं, उसको कहते हैं हम। अच्छा, अब जब करंट आप बढ़ाओगे, करंट को चेंज करोगे, ये सब करंट के चेंज होने पर होता है। अगर कोई चेंज नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा, अगर चेंज करते हो तब होता है। अब जब करंट को चेंज करोगे तो एक ईएमएफ इंड्यूस होगा फैराडे के नियम, नियम के अनुसार।
फैराडे ने क्या कहा था कि अगर मान लिया करंट चेंज करते हो तो फ्लक्स चेंज होगा, फ्लक्स चेंज होगा तो एक ईएमएफ। तो पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, on changing the current, on changing the current, on changing the current flux linkages with the coil changes, flux linkages with the coil changes. So by Faraday's law, by Faraday's law, the an EMF is induced, an EMF is induced, EMF is induced called back EMF. यहाँ क्या नाम दिया गया उसको? Back EMF. EMF is induced called back EMF given by E is equal to minus N delta phi B upon delta T. यही तो फैराडे का नियम होता है, अगर N is the number of turns हो। अच्छा, हम चाहें तो हम इस N को अंदर ले जाएं तो आपका N phi B upon delta T हो जाएगा, सही कह रहा हूं ना? और N phi B की वैल्यू आप क्या बता चुके हो? एल आई। तो यानी कि माइनस डेल्टा ये हो जाएगा L I upon delta T, ये ई हो गया, ठीक है। अब देखिए E is equal to minus L बाहर कर दो तो आएगा delta I upon delta T, सही कह रहा हूं मैं? अगर मैं यहां से एल की वैल्यू निकालूं तो minus E upon delta I upon delta T होगा, नहीं होगा। यहां तक पहुंचे, यानी ये आपका Self Induction का जो कोफिशिएंट है वो ईएमएफ के टर्म में आ गया, वहां पर फ्लक्स के टर्म में आया था, यहां पर ईएमएफ के टर्म में आया। नोट करिए इसको, delta I upon delta T इसलिए साथ लिखा हुआ कि इसका कुछ नाम है ना, rate of change of current, अकेले करें तो करेंगे क्या उसका। आप देखो इसकी डेफिनेशन देते हैं। अगर हम मान लें कि if delta I upon delta T को मान लें वन, then L की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? ई के इक्वल हो जाएगी न्यूमेरिकली। माइनस साइन क्या, माइनस साइन इसकी कोई वैल्यू थोड़ी देता है, माइनस साइन तो क्यों लगाया गया? क्योंकि वो उसको अपोज करता है, ठीक है। तो अगर मैं Self Induction की एक और डेफिनेशन आपसे पूछूं तो क्या आप कहेंगे? आप कहेंगे coefficient of self induction is the induced EMF in the coil when the rate of change of current in the coil is unity, यही कह सकते हैं ना। तो डेफिनेशन लिखिए और एक और, ये पहले ये नोट करिए, लिखिए डेफिनेशन, दस the coefficient of self induction और सेल्फ इंडक्टेंस, इसका एक और नाम है, coefficient of self induction और सेल्फ इंडक्टेंस, स्वप्रेरण गुणांक, is numerically, is numerically, numerically क्यों बोला गया? क्योंकि हम माइनस साइन यहाँ से हटा दिए हैं। Is numerically equal to the, is numerically equal to the EMF induced in the coil, is numerically equal to the EMF induced in the coil, numerically equal to the EMF induced in the coil when the rate of change of current is unity, when the rate of change of current in the coil is unity. अब यूनिटी कहिए या 1 एम्पियर पर सेकेंड न्यूमेरिकल कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, यूनिटी कह दीजिए या 1 एम्पियर पर सेकेंड कह दीजिएगा, ठीक है। अब मैं बात यूनिट की करने जा रहा हूँ, नोट कर लिया ना, रब कर दें इसको। मैं इसकी यूनिट की बात करने जा रहा हूँ, यूनिट ऑफ एल, यानी Self Induction की यूनिट की बात करें, यूनिट ऑफ एल। तो देखिए माइनस से मतलब नहीं, ई क्या है, वोल्टेज है ना, ये मैं बोले तो वोल्टेज, तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा, वोल्ट, और पर इसका यूनिट क्या होगा, एम्पियर पर सेकेंड, या इसका यूनिट हेनरी भी होता है, हेनरी, तो इसका यूनिट हेनरी भी दिया जाता है एल का, ठीक है, हेनरी या वोल्ट पर एम्पियर सेकेंड। अगर मैं इसकी डायमेंशन पूछूँ तो निकालेंगे ना, तो इसकी डायमेंशन निकाल लीजिएगा। भाई वोल्ट की निकालने के लिए आप क्या यूज़ करते हैं, वी बराबर डब्ल्यू बाई क्यू, वहाँ से निकालेंगे, और आई का आप जानते हैं, तो आपके फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हैं, हाँ तो निकाल लेंगे, ठीक, नोट करिए। देखिए कह रहा self inductance of a long solenoid, पहले इसका मतलब समझिएगा। <clears throat> एक्चुअली जो हम सेल्फ, Self Induction पढ़ा रहे थे तो यही समझा ही रहा था। सोलेनाइड बोले तो एक कॉइल, लंबी सी कॉइल है, उसमें करंट फ्लो करी, जब करंट फ्लो करी तो क्या हुआ, उसके अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हुआ। हर एक टर्न की वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा, तो हर एक टर्न का मैग्नेटिक फील्ड अपने पड़ोस वाले टर्न से पास होगा, तो पड़ोस वाला टर्न क्या करेगा, उसको अपोज करेगा। वही अपोजिशन तो आपका Self Induction होता है, वही हमको निकालना है। <clears throat> तो हमने कहा मान लिया एक सोलेनाइड है जिसकी लंबाई दे दी हमने, नंबर ऑफ टर्न दे दिए हमने, और हमने उसमें करंट फ्लो करा दी। तो हमने कहा देखो इसमें इतनी करंट फ्लो हो रही है, इतना मैग्नेटिक फील्ड इसमें क्रिएट हुआ, ठीक है। भाई आपको निकालना क्या है, सेल्फ इंडक्टेंस। एल बराबर क्या होता है, N phi B upon I, ये होता है ना। तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, फाई बी निकालना पड़ेगा। और फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, बी इंटू ए, तो हमको बी निकालना पड़ेगा। बी बराबर क्या होता है सोलेनाइड के लिए, म्यू नॉट एन आई। यहाँ से बात हम स्टार्ट करेंगे कि भाई सोलेनाइड में करंट फ्लो कराई, उसमें इतना मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हुआ, ये मैग्नेटिक फील्ड अन्य कॉइल से पास होगा। अगर टोटल नंबर ऑफ टर्न्स उसमें जो भी हो, तो अगर किसी कॉइल का एरिया ए हो तो flux linked with each coil कितना होगा, <clears throat> बी इंटू ए। और एल का फार्मूला क्या होता है, N phi B upon I, तो वहाँ से एल की वैल्यू निकल आएगी। तो ये तो समझ में आ गया हमको करना क्या है, और हमको लगता है अपने आप कर भी लेंगे आप। बोले अरे <laughs> ऐसी जाती मत करिए, लिखवाई दीजिए, तो हम तो ऐसे ऐसे सर कर रहे थे, ऐसा थोड़ी तो मन से हम कर रहे थे। जैसे कभी सर बोलेगा have you got, yes sir, stand up, what you have got, तो बगल वाले पूछेंगे कहाँ पढ़ा रहे, या फिजिक्स पढ़ा रहे, बोले अच्छा वो Hindi खोले बैठा है, उसको मालूम ही नहीं है, लेकिन सर हिल गया, यस I have got. लिखो, let a solenoid of length capital L, capital L ना लिखिएगा क्योंकि कैपिटल एल का रिश्तेदारी Self Induction से है, स्मॉल एल लिखिए। A solenoid of length small L having total number of turns, having total number of turns capital N, <clears throat> having total number of turns capital N, and A is the area of cross section, and A is the area of cross section, capital A is the area of cross section, ठीक है। If I current flows in the solenoid, if current I flows in the solenoid, अच्छा तुमने पहले उसके अंदर लिख दिया सब, ये तो हमने रफली समझाया कि हम यहाँ से क्यों स्टार्ट करें, ये हमने बताया कि क्या हमारी रिक्वायरमेंट है और कहाँ से वो रिक्वायरमेंट पूरी होगी। If I is the current in the solenoid then, देखिए सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, magnetic field inside the solenoid, inside the solenoid, solenoid के अंदर मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे। बी इज इक्वल टू क्या फॉर्मूला होता है, म्यू नॉट स्मॉल एन होता है ना, तो स्मॉल एन तो मैंने माना नहीं, तो स्मॉल एन क्या होता है, number of turns per unit length, तो total number of turn divided by L, ये मैग्नेटिक फील्ड हो गया, ठीक है। अब क्या निकालना पड़ेगा आपको, flux linked with each coil, तो flux, magnetic flux linked with each turn, each turn phi B क्या होता है, बी इंटू ए, बी बोले तो mu naught N upon small L into I into A, ये हो गया फाई बी। आपको क्या निकालना है, self inductance of the coil का फॉर्मूला क्या होता है, coefficient of self inductance. तो जब आप निकालेंगे coefficient of self inductance, self inductance, inductance निकाल लीजिए। <clears throat> मतलब ये हमने <clears throat> वहाँ से स्टार्ट किया कि जब एल से स्टार्ट किया था कि कहाँ से हमको प्रूफ करना। एल बराबर क्या बताया था formula, N phi B upon I. तो एन अपान आई लिखा रहने दो, और फाइव बी की वैल्यू क्या है, mu naught N I A upon L. I I गई तो एल बराबर क्या आ गया, mu naught N square A upon L. तो ये हम लिख सकते हैं, ठीक है। वैसे तो हम अगर एन अपान एल को लिखेंगे तो इसको क्या लिखेंगे, स्मॉल एन, लेकिन हम यहाँ स्मॉल एन भी लिखें और कैपिटल एन भी लिखें तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। एक ही कॉइल है इसलिए हम यहीं पर इसको छोड़ेंगे। तो ये आपका हो गया कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो क्या भी आपने प्रूफ किया, हमने रब कर दिया बाई चांस, क्या था, म्यू नॉट, बोलिए जरा, N square A upon L. ये म्यू नॉट क्या है, परमिटिव, परमेबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस। ये भी तो हो सकता है कि उस सोलेनॉइड के अंदर कोई मीडियम हो। अरे हाँ वही तो मैं दे, देख रहा था, आप लोग कितने ध्यान से देख रहे हो। ठीक है, देखिए if there is a medium, there is a medium, if there is a medium, medium में मतलब, मीडियम का मतलब क्या होता है, वो जो सोलेनाइड है ना वो किसी आयरन कोर के ऊपर लिपटा हुआ है। तो अब सोलेनाइड के अंदर क्या हो गया, iron core as a medium हो गया ना, ठीक है। अब आप कहो if coil is wound on the iron core, ये भी आप कह सकते हो, या if there is a medium then L is equal to क्या लिखा जाएगा, यहाँ म्यू कर देंगे, mu N square A upon L. Mu क्या हो जाएगा, परमेबिलिटी ऑफ द मीडियम, फिर mu is the permeability of medium. अब आप ये भी जानते हैं, वी नो दैट, आपने पढ़ा है कि मीडियम की परमेबिलिटी और वैक्यूम की परमेबिलिटी को हम क्या कहते हैं, रिलेटिव परमेबिलिटी, म्यू आर कहते हैं, ठीक है। तो हम इसके टर्म में भी इसको लिख सकते हैं, फिलहाल इसको यही छोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपका है। इस डायग्राम को पहचानते हैं आप, व्हीटस्टोन ब्रिज। आपको याद होगा व्हीटस्टोन ब्रिज में कॉन्सेप्ट बताया गया था कि यहाँ दो कीज होती हैं। अब जब एग्जामिनेशन में आएगा अगर ये शॉर्ट क्वेश्चन तो डायग्राम तो बनाएंगे नहीं, तो यहाँ दो डायगोनल होते हैं, एक डायगोनल के बीच में लगाते हैं गैल्वेनोमीटर और एक डायगोनल के बीच में लगाते हैं सेल बैटरी। तो कहेंगे कि जो बैटरी की की है के टू और इसकी के है के वन, इसमें पहले किसको ऑन करेंगे? हम्म, तो इन्होंने कहा के वन को ऑन करेंगे। रीजन बताएं आप,
पहले
एक मिनट बात करने दीजिए। हाँ
पहले एक स्टार्टिंग में करंट फ्लो होती है,
हाँ, फ्लो होती है और फिर बाद में नहीं फ्लो होती है, <laughs> बाद में फ्लो होती है। हाँ, इंड्यूस करने तो इधर चली नहीं जाएगी वो।
तो अगर की बंद रहेगी तो नहीं जाएगी।
कि ऑन करेंगे मतलब बंद करेंगे मतलब क्या होता है,
की ऑन मतलब की अगर हाँ, सर्किट अगर कंप्लीट होगा तो चली जाएगी सर्किट।
तो यानी आप क्या कहना चाहते हैं, के वन को ऑफ रखेंगे, ऑफ रखेंगे। हमने कहा किसको ऑन करेंगे। देखिए कॉन्सेप्ट क्या होता है, बताया गया था कि इसका इसका रेजिस्टेंस पी और क्यू और आर और इसका रेजिस्टेंस, अगर पी और क्यू का रेशियो और आर और एस, एस का रेशियो इक्वल है तो ये बैलेंस्ड ब्रिज होता है, और इस कंडीशन में इस वाले सर्किट में कोई भी करंट फ्लो नहीं होती है। ठीक है, हैं?
इस तरफ साइड का और एडजेसेंट मतलब का होता है।
तो ये नहीं, और P upon R is equal to Q upon S चलेगा, दोनों मतलब होते हैं। अब हमने किताब में पी अपान क्यू लिख दिया तो पी अपान क्यू ही सही है, हमने किताब में पी अपान आर लिख दिया, पी अपान आर दोनों सही हैं। एडजेसेंट साइड्स होनी चाहिए, वो ये भी एडजेसेंट हो सकती है, ये भी एडजेसेंट हो सकती है, दोनों के लिए लागू है। सुनिए ध्यान से, तो अगर ये ऐसा कंसेप्ट है तो ये इधर करंट कोई फ्लो <clears throat> नहीं होगी। लेकिन जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं, अगर के टू को ऑन किया, सुनिए ध्यान से, जैसे ही सेल से करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगी बाई इंडक्शन, ये, ये जो वायर्स हैं क्या करेंगे, इस करंट को अपोज करेंगे, तो यहाँ पे कि इंड्यूस करंट फ्लो होगी जो किसी नियम को फॉलो नहीं करती है, और वो करंट अगर ये वाला सर्किट ऑन है तो इसमें चली जाएगी। और यहाँ भाई साहब लगे कौन है, गैल्वेनोमीटर, जिनके कान बड़े सेंसिटिव हैं, जरा सा कुछ फुसफुसान है, क्या बता रही हैं, कुछ बता रही हैं, हमका लगा हमारे बारे में बतला रही हैं, पक्का वहाँ गई रहे, हम सुन नहीं रहे हैं, कह रहे हैं चाची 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 बोल ही रहे हैं, जबकि वो ऐसा नहीं, उन्होंने कहा था कि आइसक्रीम चाटी <laughs> वही समझन चाची। तो कुल मिलाकर के इसको हम क्या करेंगे, इसको हम <laughs> नहीं मतलब सेंसिटिव होते हैं ना, तो गैल्वेनोमीटर सब बहुत सेंसिटिव होते हैं, हल्की सी करंट फ्लो होगी तो ये इनके खुजली मच जाएगी, तो इसलिए ये वाली की क्या करेंगे हम, ऑफ कर रखेंगे, करंट इसको ऑन करेंगे। जब इंडक्शन की करंट फॉर ए माइक्रो सेकेंड होती है, बस वो जैसे फ्लो बंद हो गई वैसे हम के वन को ऑन कर देंगे। तो ये अक्सर पूछा जाता है कि इसमें कौन सी की को हम पहले ऑन करेंगे, ठीक है। तो ये आपका Self Induction का कंसेप्ट है, ठीक, समझ में आई बात, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में म्यूचुअल इंडक्शन होगा, इसके बारे में बात, बात करेंगे।